तो हे गाइस, देखिए आज बात करने वाले हैं हम जीटीएल इंफ्राटेक लिमिटेड और साथ ही साथ सुजलॉन एनर्जी के बारे में। तो बहुत ज़्यादा तो इनके बारे में देखिए कंपनी के बारे में नहीं बताएंगे, आज इनका रिजल्ट आया है उसको दिखाएंगे। तो पहले थोड़ा सा इसके बारे में देख लीजिए। देखिए 1600 करोड़ की कंपनी है ये जीटीएल इंफ्राटेक लिमिटेड और एक रुपये उनतीस पैसे करंट प्राइस है, ढाई रुपये हाई गया था, एक रुपये लो है इसका। बुक वैल्यू माइनस में है, आर ओ सी माइनस में है, फेस वैल्यू टेन की है और अभी अभी इसका रिजल्ट आया है। इस रिजल्ट को देख लेते हैं कैसे रहे हैं ये नंबर, चेक करेंगे, जानेंगे क्या आगे फ्यूचर इसका हो सकता है। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही शेयर मार्केट की न्यूज़ आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है और जैसे ही कोई न्यूज़ आती है तो सबसे पहले हम अपने चैनल पर आपको न्यूज़ पर प्रोवाइड करा देते हैं। तो चलिए चलते हैं, देखिए देख लेते हैं क्या रहे कंपनी के नंबर। तो देखिए अभी सीधे आ चुके हैं हम कंपनी के नोटिस पर। आप देख, देख सकते हैं कंपनी का नाम है जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर और 10 नवंबर का ये आज ही का नोटिस है, आज ही ये रिजल्ट आया है। नीचे सब्जेक्ट देख लेंगे तो देखिए सब्जेक्ट है outcome of the board meeting, यानी कि बोर्ड मीटिंग हुई उसके बाद जो आउटकम आया है वो है। तो ये रिजल्ट ही है। देखिए लास्ट में आ चुके हैं हम सीधे नंबर्स पर और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। ये देखिएगा ये लाख में इसमें नंबर दिए हुए हैं, तो इसको कन्वर्ट करेंगे करोड़ में। देखेंगे ये 2022 सितंबर का है, इसी क्वार्टर का, ये है जून क्वार्टर का और ये सेम क्वार्टर का पिछले साल 2021 का। तो देखेंगे अगर हम टोटल इनकम देखें तो छत्तीस हज़ार छः सौ तैंतालीस लाख, मतलब तीन सौ छियासठ करोड़ के लगभग ये इनकम जनरेट हुई थी पिछले सितंबर में 2021 में, और जून में हुई यही छत्तीस हज़ार दो सौ इकहत्तर, मतलब कि तीन सौ बासठ करोड़ की, और अब की बार हुई है तीन सौ चौंसठ करोड़ की। तो एक छोटा सा जंप यहाँ पर हमें देखने को मिला है क्वार्टर टू क्वार्टर, लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर देखें तो यहाँ कमी आई है। साथ ही साथ टोटल एक्सपेंसेस देखेंगे तो एक्सपेंसेस देखिए जहाँ पाँच सौ तिहत्तर करोड़ करोड़ के हुआ करते थे, वहाँ अब जून में हुए ये छः सौ बयालीस करोड़ के और अब बढ़कर हो गए हैं छः सौ बयासी करोड़ के। तो एक्सपेंस कंपनी के बढ़े हैं। अगर प्रॉफिट या लॉस देखें तो देखिए जो ब्रैकेट में होता है ये लॉस होता है हमेशा, तो ये लॉस हुआ करता था कभी 207 करोड़ का 2021 के क्वार्टर में, और जून के क्वार्टर में ये था दो सौ उन्यासी करोड़, लेकिन इस बार बढ़कर ये हो गया है 317 करोड़। तो जीटीएल इंफ्रा का जो ये रिज़ल्ट है बहुत ही मैं कहूँगा एक बेकार रिज़ल्ट आया। इसे कोई कहीं से भी थोड़ा बहुत भी अच्छा रिजल्ट इसको नहीं कह सकते हैं और कर्ज में डूबी हुई कंपनी है। तो दोस्तों इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर है, और मेरी राय तो खैर मैं अपनी राय में, अपनी जो मेरी पर्सनल राय है तो मैं अपने तो इन्वेस्ट इसमें नहीं करूँगा। बाकी देख लेते हैं सुजलोन का। सुजलोन के बाद तो देखिए सुजलोन का क्या है कि सुजलोन का आज रिजल्ट आने वाला है, अभी तक आया नहीं है। आज जो तीन रिजल्ट आने वाले थे, देखिए जीटीएल इंफ्रा के आने वाला था, सुजलोन का और वेद बाग सिस्टम का। तो इसमें से अभी सिर्फ जीटीएल का आया है और जैसे ही सुजलोन का आएगा आपको सूचित कर दिया जाएगा वीडियो बनाकर। और आई होप कि इसका रिजल्ट जो है अच्छा आने वाला है जीटीएल के मुकाबले। तो चलिए फिर देखिए, देखेंगे जब भी ये रिजल्ट आएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।